Hello to my wonderful people, आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल पे स्वागत है। वैसलीन एक बहुत ही कॉमन सी चीज़ है जो सबके पास अवेलेबल होती ही है। तो आज का हमारा वीडियो इसी पे है। आज मैं इस वीडियो में आप सबके साथ सेवन Vaseline Hacks जो Skin से रिलेटेड हैं वो SHARE करूँगी। आप इसे किस तरह Skin पे यूज़ कर सकते हो और बहुत अच्छे रिजल्ट्स पा सकते हो। तो चलिए देखते हैं क्या है ये hacks. पूरा वीडियो एंड तक देखना, डिटेल में सब कुछ इंपॉर्टेंट है। वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। जैसा कि मैंने इंट्रो में कहा, आज मैं आप सभी के साथ वैसलीन के साथ ऐसे hacks SHARE करूंगी जो Skin से रिलेटेड हैं और आप इसे डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। वैसलीन एक पेट्रोलियम जेली है। पेट्रोलियम जेली अलग अलग ब्रांड की आती हैं, तो आप जो ब्रांड की पेट्रोलियम जेली लेना पसंद करते हैं जिससे आपको बेस्ट रिजल्ट मिलता है, आप वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ वैसलीन लिया है क्योंकि वैसलीन मोस्टली लोगों के पास अवेलेबल होती है और मोस्टली लोग यही यूज़ भी करते हैं, इसलिए मैंने वैसलीन दिया है। First, eyelashes and eyebrows. अगर आपके आईलैशेस और आईब्रोज़ काफ़ी थिन हैं और उसे घने करने के लिए आप कोई भी क्रीम या रेमेडी यूज़ कर रहे हो तो उसके बाद वैसलीन को भी अप्लाई कर लो, क्योंकि वैसलीन उसके मॉइस्चर को लंबे टाइम के लिए लॉक कर देगा, जिस वजह से रिज़ल्ट और भी अच्छा और भी फास्ट मिलेगा। आप इसके लिए कैस्टर ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। कैस्टर ऑयल काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है, तो कैस्टर ऑयल लगाने के बाद वैसलीन को भी अप्लाई कर लो, इससे काफ़ी अच्छी ग्रोथ होगी। Hack number two, get rid of dry lips. आपके लिप्स कितने भी ज़्यादा ड्राई हैं, रूखे हैं, बहुत ज़्यादा फटने लगे हैं, तो आप वैसलीन का इस्तेमाल करें, लेकिन रात के समय में, दिन में नहीं। दिन में इसे अप्लाई नहीं करना है, रात में सोते टाइम इसे अच्छे से लिप्स पे अप्लाई कर लेना है। नेक्स्ट डे मॉर्निंग में आपको काफ़ी चेंज नज़र आएगा। जो भी डेड स्किन है वो टिश्यू से या टॉवल से ईजीली रिमूव हो जाएगी और लिप्स बिल्कुल भी ड्राई नहीं लगेंगे। Hack number three, around the eyes. हम वैसलीन को आंखों के आसपास भी लगा सकते हैं। हमारी Skin पे ऑयल ग्लैंड होता है जो ऑयल सिक्रीट करता है, बट हमारी आंखों के पास कोई ऑयल सिक्रीट नहीं होता है, जिस वजह से आंखों के पास का जो एरिया है वो ड्राई हो जाता है, हाइड्रेट नहीं रहता है, जिस वजह से Wrinkles और Fine lines हो जाते हैं। इसलिए आप रात के समय वैसलीन को आंखों के पास आसपास अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। हल्के हाथ से एक फिंगर की मदद से आप आंखों के आसपास इसे अप्लाई करें और कुछ ही दिनों में आपको फ़र्क नज़र आएगा। इसे डेली अप्लाई करने से Wrinkles और Fine lines धीरे धीरे कम होने लगते हैं, लेकिन इसे रात में ही लगाना, दिन में नहीं, क्योंकि वैसलीन को लिप्स पे, Skin पे अप्लाई करके आप सन में जाओगे तो वो उसे एरिया को काला कर देता है, इसलिए इसे रात में ही अप्लाई करना, दिन में बिल्कुल अप्लाई नहीं करना। Hack number four, D I Y crack heel cream.
अगर आपके पास टाइम नहीं है कोई भी क्रीम प्रिपेयर करने का, काफ़ी ज़्यादा बिजी रहते हैं लेकिन Crack Heels को ट्रीट करना चाहते हैं, तो वैसलीन को रोज़ रात को सोने से पहले अच्छे से अपने पैरों में अप्लाई करें। इसे डेली अप्लाई करने से आपको अपने Crack Heels में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा। वैसे तो मैंने मेरे चैनल पे क्रैक हील क्रीम भी SHARE किया है, जिसे बनाना काफ़ी इजी है और वो क्विकली बन भी जाता है। सीरियसली उसे ट्राई करने के बाद आपको चार से पाँच दिनों में ही काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आता है, आएगा। लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है बनाने का तो आप वैसलीन को भी यूज़ कर सकते हैं। Hack number five, blackheads and whiteheads. अगर आप अपने blackheads and whiteheads remove करना चाहते हो तो आप वैसलीन का यूज़ कर सकते हो। नोज़ एरिया में अच्छे से वैसलीन को अप्लाई करो। जब आप इसे अप्लाई करोगे तो हल्की सी हीट महसूस होगी, जिससे blackheads and whiteheads remove होने लगेंगे। तो अच्छे से मसाज करें वैसलीन लगाकर, लेकिन इसके बाद वैसलीन को अच्छे से रिमूव करना, क्योंकि अगर वैसलीन फेस पे रह गया तो Blackheads एंड Whiteheads और बढ़ने लगेंगे। इसलिए पहले इसे टिश्यू से क्लीन करें, फिर फेस वॉश कर लें। Hack number six, makeup remover. Vaseline को आप मेकअप रिमूव करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो और बहुत से लोग यूज़ करते भी होंगे, बट वही है, जब आप मेकअप रिमूव कर लोगे उसके बाद टिश्यू से वैसलीन को अच्छे से फेस से क्लीन करना और फिर फेस वॉश कर लेना। Hack number seven, moisture the dark areas. जब भी आप कोई होम रेमेडी अप्लाई करें डार्क एल्बोज, नीज और नकल्स के लिए, रेमेडी यूज़ करने के बाद वैसलीन ज़रूर अप्लाई करें। इससे जो मॉइस्चर है वो लंबे टाइम के लिए लॉक रहेगा। तो ये सात hacks थे वैसलीन के जो आप डेली यूज़ कर सकते हो अपने Skin से रिलेटेड। और कमेंट में ज़रूर बताना आप कौन सा हैक चूज़ करना चाहोगे। I hope आपको वीडियो यूज़फुल लगा होगा, hacks पसंद आए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को LIKE करें, SHARE करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेमेडी के साथ। Thank you, bye bye.